आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही ज़्यादा एनर्जेटिक कर देने वाली एक ऐसी रेसिपी जो आपको बना देगी बलवान पहलवान। यानी आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बलवर्धक हलवे की रेसिपी। ये हलवा हमें बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाता है। अगर आपको वीकनेस रहती है, चक्कर आते हैं, तो आप इस हलवे को ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपके घर में छोटा बच्चा हो, वो बिस्तर गीला करता हो, तो भी आपके लिए ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज हम बनाएंगे chhuhare ka halwa. तो चलिए chhuhare ka halwa बनाना शुरू करते हैं। उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि नीचे एक रेड कलर का बटन दिया होगा, वो सब्सक्राइब बटन है, उसको ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें।
नमस्कार, मैं वंदना आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel indian foody foody पर।
छुहारे की इस यमी टेस्टी रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिए हैं आधा किलो छुहारे। मार्केट में दो तरीके के छुहारे मिलते हैं। ये देखिए इस तरीके से थोड़े मोटे वाले और थोड़े इसे पतले आते हैं। कोई भी छुहारा आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। छुहारा जो होता है वो नेचुरल स्वीटनर का काम करता है। तो अगर आप चीनी या गुड़ वगैरह नहीं खाना चाहते हैं तो उसकी जगह पर भी आप छुहारे को ऐड कर सकते हैं। छुहारा हमें ज़्यादा दिनों तक जवान रखता है, क्योंकि छुहारा जो होता है वो हमारी स्किन को ग्लो प्रदान करता है। साथ ही छुहारा हमारे हार्ट के लिए, हमारे दिमाग के लिए और हमारी हड्डियों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। साथ ही इसको यूज़ करने से हमारा जो पाचन तंत्र है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनता है। अब हमने एक भगोने में अच्छा गर्म किया हुआ पानी लिया है। अब इसमें हम छुहारों को डाल देंगे। इनको थोड़ी देर के लिए भीगने देंगे। इससे क्या होगा, छुहारे हमारे सॉफ्ट हो जाएंगे। साथ ही इनके ऊपर जो भी पाउडर वगैरह लगा रहता है इनको प्रिजर्व करने के लिए वो भी आसानी से निकल आएगा। और इनको वॉश करने के बाद ही हम इनको कट करेंगे। देखिए आधा घंटा हो चुका है छुहारों को सोक किए हुए। अभी थोड़े से सॉफ्ट भी हो चुके हैं और इनके ऊपर जो भी डस्ट वगैरह था वो पानी में निकल करके आ चुकी है। अब हम इसको वॉश कर लेंगे। छुहारों को हमने तीन से चार बार पानी में अच्छे से वॉश करके ले लिया है। अब देखिए ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं और आसानी से ये कट जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से इनका जो अंदर का शीड है उसको हमें निकाल करके इनको ले लेना है। आप चाहें तो इसको बेलन से भी तोड़ सकते हैं। इस तरीके से आप प्लेटफॉर्म पे इसको रख लीजिएगा और बेलन मार करके इसको तोड़ सकते हैं। जब तक हम छुहारों को कट करेंगे उतनी देर में हमारे दूध में बॉयल भी आ जाएगा। यहाँ पर हमने एक हांडी रख ली है, उसमें एक टेबल स्पून के करीब देसी घी डाल लिया है। अब हम इसमें एक लीटर के करीब काउ मिल्क डाल देंगे। ये गाय का दूध काफ़ी ज़्यादा गुणकारी होता है, इसलिए हम यहाँ पर गाय का दूध ही इस्तेमाल कर रहे हैं। आप चाहें तो भैंस के दूध का इस्तेमाल या फिर पैकेट वाले दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। दूध हमें यहाँ पर फुल फैट ही लेना है। अब हम गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे और बिल्कुल स्लो आंच पर दूध में बॉयल आने देंगे। यहाँ पर हम मिट्टी के बर्तन का इस्तेमाल कर रहे हैं। आप चाहें तो इसे लोहे की कढ़ाई में भी पका सकते हैं। एल्युमिनियम की कढ़ाई में इस रेसिपी को मत बनाइएगा, टेस्ट भी अच्छा नहीं आता है और ये उतना ज़्यादा गुणकारी भी नहीं होता है। और ये देखिए दूध में बहुत ही अच्छे से बॉयल आ चुका है। और यहाँ पर जो हमने खजूर लिए थे उनको भी हमने रफली चॉप कर लिया है। अब हम इसको इसमें डाल देंगे।
अब हम इनको थोड़ी देर के लिए कवर कर देंगे, लगभग एक से दो घंटे के लिए। इससे ये सॉफ्ट हो जाएंगे। इनको हमें बाद में ग्राइंड करना है। अगर आप इस रेसिपी को इंस्टेंट बनाना चाहते हैं तो आप इनको थोड़ी देर के लिए बॉयल कर लीजिए, लेकिन इससे आपका टाइम भी वेस्ट होगा, गैस भी वेस्ट होगी और जो न्यूट्रिटिव वैल्यू होती है छुआरों की वो भी कम हो जाएगी। तो इतना नुकसान क्यों करना, इसको थोड़ी देर के लिए आप इसी तरीके से छोड़ दीजिए। देखिए दो से तीन घंटे हो चुके हैं और छुआरे हमारे बहुत ही अच्छे से यहाँ पर फूल चुके हैं, ये सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इनको ग्राइंड करेंगे। अब हमने ग्राइंडिंग जार ले लिया है, इसमें हम थोड़े से छुआरे डाल लेंगे और इनको हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पर हम थोड़ा सा मिल्क भी डाल रहे हैं ताकि इनको हमें ग्राइंड करने में दिक्कत ना हो। और ये लीजिए, एक बार हमने छुआरों को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। इसी तरीके से हम सारे छुआरे ग्राइंड करके ले लेंगे। अब हमने एक कढ़ाई यहाँ पर ले ली है, उसमें हमने दो सर्विंग स्पून के करीब ये देसी घी डाल लिया है। अब जो हमने ये मिक्सचर तैयार किया है उसको हम इसी में डालते जाएंगे। ये लीजिए, दरदरा पेस्ट हमने बना करके तैयार कर लिया है अपने छुआरों का। लगभग एक कटोरी के करीब यहाँ पर मिल्क नीचे बचा हुआ है। आप चाहें तो इसको ऐसे ही पी सकते हैं या फिर इसको भी कढ़ाई में डाल करके इसको भी साथ में पका लीजिए। हम यहाँ पर मिल्क को नहीं डालना है क्योंकि मिल्क के साथ इसको पकने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। अब हमने कढ़ाई को गैस के ऊपर रख दिया है और अब हम गैस का फ्लेम ऑन कर लेंगे और बिल्कुल स्लो आंच पर अपने इस मिक्सचर को हम पका लेंगे जब तक कि ये कढ़ाई ना छोड़ने लगे। इसको बीच में चलाने का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखिएगा, नहीं तो ये बहुत जल्दी लग जाता है नीचे से। ये देखिए, बीच बीच में हम इसको चलाते रहेंगे। और ये लीजिए, बीस से पच्चीस मिनट लगातार चलाते हुए मिक्सचर हमारा बिल्कुल ड्राई हो चुका है और अब हमारा खजूर का हलवा बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब हम इसको सर्व कर लेंगे। ये लीजिए, हलवे को हमने बहुत ही अच्छे से गार्निश कर लिया है। देखने में ही बहुत ज़्यादा यमी लग रहा है और खाने में तो उससे भी ज़्यादा यमी है। मेरी ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपके घर में बूढ़े, बुज़ुर्ग, बच्चे या किसी को भी वीकनेस फील होती है, कमज़ोरी लगती है, या फिर आपके घर में कोई ऐसा व्यक्ति है जो लंबी बीमारी से बाहर निकला है, उसके बाद उसे कमज़ोरी महसूस हो रही है, तो इस तरीके का हलवा उसके लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसमें हमने घी का भी इस्तेमाल काफ़ी कम मात्रा में किया है। और अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं और वो रात को बिस्तर गीला कर देते हैं तो उनके लिए ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होने वाली है, क्योंकि अगर इसका एक टेबल स्पून वो रात में डेली सेवन करते हैं तो उनको रात में बिस्तर गीले करने की जो समस्या है वो ख़त्म हो जाएगी। तो कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। लाइक और शेयर करें मेरे वीडियोस को, मेरे चैनल indian foody foody को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। Thanks for watching.